अगर आप में से कोई ऐसा है जो India के बाहर सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में जॉब पाना चाहता है, डेटा इंजीनियर का, data scientist, front end, back end, full stack developer, UK हो गया, दुबई हो गया, लंदन हो गया, यूएस हो गया, या फिर किसी भी कंट्री में, ऑस्ट्रेलिया भी इसमें शामिल है। हाल ही में मैंने JPMorgan ज्वाइन किया हुआ है जिसका ऑफिस ग्लासगो में है और अभी मैं स्कॉटलैंड में हूँ। तो पूरा क्या प्रोसेस था, कैसे आप भी जॉब पा सकते हो यूएस में, यूके में या फिर किसी भी बाहर के कंट्री में। तो अगर आपका भी ऐसा कुछ सपना है तो इस वीडियो को पूरा देखना, पूरी जर्नी मैं शेयर करने वाला हूँ। तो हाय दोस्तों, मेरा नाम कैस है, मैं एक डेटा इंजीनियर हूँ और अभी मैं यूके में जॉब कर रहा हूँ एज अ डेटा इंजीनियर। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले स्टार्ट करते हैं मैंने क्या किया था। देखो, दो साल से अधिक हो गया था एयरटेल में जॉब करते हुए। एयरटेल में भी मैं as a data engineer job कर रहा था, तो दो साल से अधिक हो गया था और दो साल से अधिक जॉब हो जाता है तो सबको स्विच करना चाहता है, लाइक दूसरी कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई करने लगता है। रीजंस बहुत सारे होते हैं, पैसा भी रीजन होता है, you know आगे बढ़ना है तो कंपनी स्विच करना, साथ के लोग कंपनी छोड़ रहे होते हैं, तो you know बहुत सारे रीजंस होते हैं। तो मैंने भी जॉब स्विच के लिए तैयारी शुरू कर दी। तो देखो, जब भी आप तैयारी शुरू करते हो जॉब स्विच के लिए, तो आप जो जॉब कर रहे होते हो, जो काम कर रहे होते हो उस कंपनी में, उसके अलावा भी आपको पढ़ाई करनी होती है। तो मैंने एक पूरा प्लान बनाया कि मुझे क्या-क्या पढ़ना है, कैसी जॉब चाहिए मुझे, किस-किस टेक स्टैक्स में मैं आगे, मतलब नेक्स्ट ईयर में मैं काम करने वाला हूँ, नेक्स्ट कंपनी में काम करने वाला हूँ, वो पूरा लिस्ट बनाया और जो भी टेक स्टैक्स थे उनको मैं प्रिपेयर करना स्टार्ट कर दिया। और इसके साथ ही एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिदम और लीट कोड को मैंने प्रैक्टिस करना शुरू कर दिया। बहुत सारे लोगों को ये पता ही नहीं होता है कि अगर आप एक्सपीरियंस के बाद भी या फिर डेटा साइंस फील्ड में भी जाते हो जॉब के लिए, तो आपसे डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम के क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं। लेकिन एक प्रो टिप यहाँ पे देना चाह रहा हूँ जो कि आपको कोई नहीं बताएगा, वो ये है कि यूएस के अलावा जो बड़ी कंपनीज हैं, लाइक गूगल हो गया, माइक्रोसॉफ्ट हो गया, अमेजन हो गया, ऐसी बड़ी कंपनीज के अलावा बहुत सारी कंपनीज ऐसी हैं जो डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम से क्वेश्चन नहीं पूछती हैं। लाइक वो डायरेक्ट आपसे लीट कोड के प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कराएंगी, वो बेसिक डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम के कॉन्सेप्ट्स आपको पूछ सकती हैं, लाइक एरे क्या होता है, लिंक्ड लिस्ट क्या होता है, ग्राफ के बारे में कोई कॉन्सेप्ट बता दो, लेकिन वो लीट कोड से प्रॉब्लम आपको सॉल्व नहीं कराएंगी। तो एक बहुत अच्छी चीज आप लोग के लिए ये है कि India के बाहर आप जब जॉब्स के लिए अप्लाई करते हो तो आपसे लीट कोड के प्रॉब्लम्स बहुत कम चांस है कि सॉल्व कराया जाएगा। कुछ कुछ कंपनीज कराती हैं, हालांकि अच्छी चीज़ है, आपको प्रैक्टिस करना चाहिए क्योंकि उससे आपको और भी अच्छी जॉब मिलती है। तो एक चीज़ आप ध्यान में रखना, क्योंकि मैंने और भी इंटरव्यूज दिए थे तो कहीं-कहीं पे डेटा स्ट्रक्चर एल्गोरिदम्स नहीं पूछे जा रहे थे। और दूसरी चीज़ ये थी कि आपको जॉब्स के लिए अप्लाई कैसे करना है। लाइक आप सोच रहे होगे कि कुछ अलग तरीका होगा यूके के लिए, बिल्कुल नहीं। सिंपल प्रोसेस होता है, बहुत सिंपल प्रोसेस होता है जो मैंने फॉलो किया था। देखो, मैं रेफरल पे बहुत ज़्यादा भरोसा करता हूँ क्योंकि बहुत ऐसे एविडेंसेस है मेरे पास कि रेफरल बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है आपको, बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। अगर आप किसी कंपनी में एक जॉब रोल के लिए अगर रेफरल के थ्रू अप्लाई करते हो और कोई और बंदा डायरेक्ट उस जॉब रोल पे अप्लाई करता है, तो रेफरल वाले के पास ज़्यादा चांस होते हैं कि उसका रिज्यूमे शॉर्ट लिस्ट हो जाएगा। तो मैं क्या करना स्टार्ट कर दिया, लिंक्डइन पे जो भी जॉब्स मुझे दिखते थे प्लस जो करियर पोर्टल्स हैं, जैसे JPMorgan का जो करियर पोर्टल था वहां पे मैं देखा करता था। बहुत अच्छी अच्छी कंपनीज है, जैसे माइक्रोसॉफ्ट का भी मैं ट्राई किया करता था, अमेजन का भी ट्राई किया करता था, गूगल में भी मैंने बहुत सारे एप्लीकेशंस डाले, बस वहां पे नहीं हुआ। आपको क्या करना है, करियर पेजेस पे जो भी आपको ओपनिंग्स दिखती हैं, लाइक यूके के बाहर आपको जाना है तो यूके का बाहर कर सकते हो, अगर India में भी करना है तो आपको वहां से देखना है कौन कौन सी जॉब ओपनिंग है। उसके बाद सिंपल क्या करना है, मैंने क्या किया था, JPMorgan का हैदराबाद लोकेशन का एक जॉब ओपनिंग था डेटा इंजीनियर के लिए, जो बिग डेटा का था, हडूप स्पार्क वगैरह से रिलेटेड था। तो मैंने क्या किया, लिंक्डइन पे ही एक मेरे कनेक्शन में थे, उनको अप्रोच किया। लाइक मैंने उनको सिंपल अपना एक जो भी मेरा इंट्रोडक्शन था वो लिखा, मैं आपको स्क्रीन पे भी दे दूंगा और वो मैसेज भी, लिंक्डइन का जो मैसेज है वो भी मैं दे दूंगा। और जब बाद में मैंने उनसे कांटेक्ट किया था, उन्होंने खुद मुझसे पूछा था कि मेरा JPMorgan में हो गया कि नहीं, तो मैंने उनको बोला था हाँ हो गया है। तो वो भी इस चैट में आपको दिखा दूंगा यहाँ पे। तो आपको क्या करना होता है, लिंक्डइन पे आपको डायरेक्ट मैसेज नहीं भेजना, हाय आई वांट रेफरल या फिर मेरे को यहाँ पर रेफरल चाहिए, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना होता है। आपको एक सिस्टम फॉलो करना है। देखो सिस्टम कैसे फॉलो करना होता है, आप अपना इंट्रोडक्शन लिखोगे, लाइक मेरे को मेरा ये इंट्रोडक्शन है, लाइक मेरे को ये चीज़ें आती है, मैंने ये प्रोजेक्ट्स किए हुए हैं, मैं यहाँ पे भी काम कर रहा हूँ, इस कॉलेज से पढ़ा हुआ हूँ, ऐसा इंट्रोडक्शन लिख लोगे। मैं अपना भी इंट्रोडक्शन आप लोग को स्क्रीन पे दिखा दूंगा, लाइक मैं क्या लिखता था इंट्रोडक्शन, अगर मैं लिंक्डइन पे किसी को रेफरल के लिए मैसेज करता था तो वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। मैंने उनको मैसेज किया और उन्होंने हैदराबाद लोकेशन के लिए मेरे को जॉब दे दिया, ऐसे रेफरल दे दिया JPMorgan का। तो मैं JPMorgan के हैदराबाद वाले लोकेशन के लिए अप्लाई कर रहा था। वहीं पे मुझे सेम एस डी टू जो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट इंजीनियर टू या फिर डेटा इंजीनियर बिग डेटा का होता है, उसका भी एक ओपनिंग था जो ग्लासगो में था। तो I thought क्यों ना मैं इसके लिए भी अप्लाई करूं, क्योंकि अप्लाई करने में क्या ही जाता है, एक बार आपका पोर्टफोलियो बन जाता है, प्रोफाइल बन जाता है वेबसाइट पे, तो आप just with in few clicks आप अप्लाई कर सकते हो। तो मैंने JPMorgan के इस रोल के लिए भी, ग्लासगो रोल के लिए भी अप्लाई कर दिया। और देखो किस्मत की बात मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, हैदराबाद लोकेशन वाले के लिए मेरा रिज्यूमे सेलेक्ट नहीं हुआ और ग्लासगो वाले के लिए मेरा रिज्यूमे सेलेक्ट हो गया। और आई वाज सो हैप्पी कि मतलब किसी बाहर कंट्री के लिए आपका रिज्यूमे सेलेक्ट होना और मेरा इंटरव्यूज वगैरह का डेट आ गया। तो आई वाज लाइक कि बहुत अच्छे से पढ़ाई करना। और देखो ये जो पूरा प्रोसेस था ना, इसमें काफ़ी टाइम लगा था। ऐसा नहीं है कि मैंने आज अप्लाई कर, करना स्टार्ट किया जॉब्स के लिए आज ही मिल गया, नहीं।
मैंने तीन से चार महीने पढ़ाई करा था। क्या क्या पढ़ा था इसके बारे में इन डिटेल मैं और वीडियोस में बात कर सकता हूँ, तो अगर आपको वैसी वीडियो चाहिए तो आप लोग कमेंट करके बता देना। तो मैं चार पाँच महीने रिगरस एकदम पढ़ाई किया था बिग डेटा का। स्पार्क हो गया, स्केला हो गया, पाइथन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हो गया, अपाचे एयरफ्लो हो गया, AWS हो गया, काफका हो गया। तो ये सारी चीज़ें ना मैं चार पाँच महीने पढ़ाई किया और साथ में लीट कोड भी। तो India में भी मैं अप्लाई करता था और बाहर के कंट्रीज में भी अप्लाई करता था। चार से पाँच महीने बाद मुझे कुछ ऑफर्स मिले। लाइक एक ऑफर मुझे ऑस्ट्रेलिया से मिला हुआ था। ऑस्ट्रेलिया में एक स्टार्टअप था, स्टार्टअप इतना भी नया नहीं था, लाइक सात आठ साल पुराना था और उसमें भी सैलरी अच्छी थी, बट उसमें वर्क फ्रॉम होम था फॉर वन ईयर और उस वन ईयर में सैलरी वो कम दे रहे थे। बाकी जब ऑस्ट्रेलिया बुलाते तो वो पैसा अच्छा देते। और साथ में मेरे को JPMorgan का भी मिला हुआ था जो यूके था, और ये लोग अभी बुला रहे थे मेरे को, और सैलरी भी अच्छी है यहाँ पे, डिसेंट है लाइक। तो फिर मैंने JPMorgan को सोचा नहीं इसमें ही जाएंगे अपन। तो ये तो सिलेक्शन की बात की बात है, इंटरव्यू कैसे हुआ ये बात करते हैं। लाइक जॉब तो बाद में मिलेगी ना, पहले इंटरव्यूज की बात करते हैं। तो देखो इंटरव्यू ना सभी कंपनीज का मैं बात कर रहा हूँ, लाइक पूरा ये जो IT industry है उसकी बात कर रहा हूँ। पहला इंटरव्यू जो होता है वो आपका जो मैनेजर होता है, जो टॉप लेवल जिसके अंडर में आप काम करने वाले हो, जो हायरार्की का टॉप लेवल होता है, वो सॉफ्टवेयर जो टीम आपकी है उसकी वो लेता है। और ये जो इंटरव्यू होता है ना बहुत बेसिक होता है, लाइक ओवरव्यू टाइप का होता है। वो उसमें आपको जो बेसिक ओवरव्यू है, जिस जिस जिन टेक स्टैक्स पे आपने काम किया है, लाइक मैंने स्पार्क पे काम किया तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिया, मैंने प्रोजेक्ट्स पे काम किया उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिया। तो मेरा इंटरव्यू पहला यही था, जो मैनेजर था उसके साथ था। तो उन्होंने simple like you know big data के कॉन्सेप्ट्स के बारे में क्वेश्चन पूछा, स्पार्क के जो बहुत अच्छे से क्वेश्चंस हैं लाइक रिपार्टनिशनिंग, कोलेस में क्या डिफरेंस है, थोड़ा बहुत इधर से मिलता जुलता क्वेश्चन पूछ लिया। अब देखो पहला इंटरव्यू आसान होता है, दूसरा जो मेरा इंटरव्यू हुआ, जो हर कंपनी में दूसरा इंटरव्यू बहुत टफ होता है। दूसरा इंटरव्यू जो कोर कॉन्सेप्ट होते हैं, इन डेप्थ नॉलेज उससे चेक की जाती है। तो जो दूसरा इंटरव्यू था उसमें दो इंटरव्यूअर थे मेरे, और दोनों इंटरव्यूअर पहले तो बिग डेटा के सारे कॉन्सेप्ट्स लाइक डीप डाउन जो कॉन्सेप्ट्स थे उन्होंने पूछा, बहुत अच्छे से पूछा। फिर उन्होंने क्या किया, मेरा कोड रिव्यू एक टेस्ट लिया, उन्होंने कोड दे दिया मेरे को स्केला का, और वो स्पार्क लाइक उसमें इम्प्लीमेंटेड था, और उन्होंने मेरे को बोला कि इसको ऑप्टिमाइज करना है, लाइक आप क्या क्या इसमें करोगे कि ये कोड और ज़्यादा ऑप्टिमाइज हो जाए और ज़्यादा इफिशियंसी इसकी बढ़ जाए। तो मेरे को क्या करना था, जहाँ जहाँ पे भी मैं ऐड कर सकता था वहाँ पे मेरे को कोड ऐड करना था। तो अगर आपने स्केला स्पार्क या फिर पाइथन स्पार्क नहीं पढ़ा हुआ है तो आप इस स्टेप को नहीं कर पाओगे। तो आपके पास प्रैक्टिस होना भी बहुत ज़रूरी है। तो मैंने वहाँ पे उनको पहले बता दिया ये ये चीज़ें कर सकते हैं, फिर मैंने वहाँ पे कोड कर दिया। लाइक मैंने बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करी थी स्पार्क की, तो मेरे लिए वो बहुत आसान था, लाइक मैं बहुत अच्छे से एक्सप्लेन भी कर पाया और you know बहुत अच्छे से ये हो गया। तो दो इंटरव्यू हो गए टेक्निकल, लाइक पहला मैनेजर के साथ, दूसरा जो सीनियर्स थे वहाँ पे उनके साथ।
बचते हैं नेक्स्ट दो इंटरव्यूज। तो जो तीसरा इंटरव्यू था वो था बिहेवियरल। आपके बिहेवियर के बारे में वो जानते हैं, बहुत बेसिक क्वेश्चन पूछते हैं, केस बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, सिनेरियोज बेस्ड क्वेश्चन होते हैं। लाइक कभी प्रोजेक्ट डिले हो गया तो आपने क्या किया, लाइक कभी कुछ चीज़ें मिस्टेक हो गई, कहीं नया रिक्वायरमेंट आ गया बीच में तो आपने कैसे उसको डील किया, ऐसे बिहेवियरल बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं। तो ये तीसरा हो गया। और चौथा था जो एचआर के साथ था, जिसमें डिस्कशन था लाइक टीम कैसी है, कंपनसेशन कितना होगा, लीव्स कितनी मिलने वाली हैं, बाकी पर्क्स कितने हैं, क्या मिलेगा, क्या <laughs> आप चाहते हो, ये सारा कुछ डिस्कशन हुआ। तो टोटल चार इंटरव्यूज हुए थे और उसके बाद लाइक 10 से 15 दिन के अंदर में ही मेरे को लाइक मेल आ गया था कि आप आपको ऑफर दिया जाएगा, और वो इंटरनल प्रोसेस वगैरह होने के बाद मेरे को जॉब ऑफर मिल गया। और मैंने एयरटेल में दो महीने का नोटिस पीरियड सर्व किया और मैं यहाँ पे स्कॉटलैंड आ गया। तो ये मेरा पूरा जर्नी था। देखो रेफरल लो आप लोग और बेहिचक लाइक किसी भी कंट्री का हो आप लोग अप्लाई करो। आप ये सोचोगे कि यूके में जॉब पाने के लिए या फिर ऑस्ट्रेलिया में जॉब पाने के लिए, यूएस में जॉब पाने के लिए कुछ अलग रूल है, कुछ अलग रोड मैप है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। जॉब ओपनिंग वही रहने वाली है। आपको लिंक्डइन के थ्रू अप्लाई करना है, आपको करियर पोर्टल के थ्रू अप्लाई करना है, इंडीड के थ्रू अप्लाई करना है, हर जगह से अप्लाई करो और कोशिश करो कि अप्लाई करने के साथ साथ आप लोग प्रैक्टिस करते रहो। देखो बहुत बहुत कॉमन मिस्टेक आपको एक बता रहा हूँ जो मतलब हर बच्चा आज कर रहा है। वो ये क्या करते हैं कि वो सोचते हैं कि पहले मैं चार महीने प्रिपरेशन कर लेता हूँ और चार महीने जब प्रिपरेशन कर लूंगा तब मैं जॉब्स के लिए अप्लाई करूंगा। बहुत बड़ी मिस्टेक है और इससे गंदी मिस्टेक आईटी इंडस्ट्री में हो ही नहीं सकता है। देखो मैं बता रहा हूँ कैसे। आप चार महीने पढ़ाई करते हो, ठीक है, चार महीने कोई भी लगातार पढ़ाई नहीं कर सकता है। मैं बहुत ऑनेस्टी के साथ बोल रहा हूँ, अगर आप जॉब कर रहे हो चार महीने कंटिन्यूअस आप सोचो रोज पढ़ो, हो ही नहीं सकता है। कभी ना कभी कुछ काम आ जाएगा, कहीं जाना पड़ जाएगा, नहीं कर पाओगे। और बीच में जब ये जो फ्रिक्वेंसी ब्रेक होती है तो आप बहुत सारी चीज़ भूलने लगते हो, और जब आप अप्लाई करने जाते हो तो बहुत सारी चीज़ें फिर से आपको पढ़नी पड़ती है इंटरव्यूज के टाइम पे। तो आप कैसे इससे बच सकते हो, मतलब बहुत आसान तरीका है। जब से आप प्रिपरेशन स्टार्ट करो, आज मैंने पहला लीट कोड का क्वेश्चन सॉल्व किया, आज से ही मेरा टारगेट था, आज से लेके चार महीने के बाद मुझे जॉब चाहिए दूसरी, तो आज मैं लीट कोड का पहला क्वेश्चन सॉल्व करूंगा, आज मैं स्पार्क का बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़ूंगा, आज मैं जॉब्स के लिए अप्लाई करना स्टार्ट कर दूंगा। ये फायदा कैसे करता है? हमेशा जब आप जॉब्स के लिए अप्लाई करते हो तो आपको तुरंत लाइक दो दिन में चार दिन में रिवर्ट नहीं आता है। कई कई ऐसे एप्लीकेशंस होते हैं एक महीने बाद आता है, दस दिन बाद आता है, पंद्रह दिन बाद आता है, तो आपके पास टाइम होता है। मुझे ऐसे ऐसे कॉल्स आ रहे थे जहां पे मैंने दो दो महीने पहले अप्लाई किया हुआ है। तो आप पहले से जब अप्लाई करके रखते हो तो जैसे ही आप आगे बढ़ते हो प्रिपरेशन में आपको कॉल्स आनी शुरू हो जाती हैं और आपको भर भर के कॉल्स आती हैं। अगर आप चार महीने तक पढ़ाई करते हो और चार महीने के बाद अप्लाई करना शुरू करते हो तो दो महीने बाद आपको कॉल्स आएंगे, मतलब छह महीने लग जाएगा इसमें।
और दूसरा बेनिफिट क्या होता है कि मैंने आज से प्रिपरेशन करना स्टार्ट किया, मैंने जगह जगह पे अप्लाई करना शुरू कर दिया साथ में। बाई चांस अगर 10 दिन के अंदर मुझे कॉल्स आने शुरू हो गए, 2-3 कॉल्स भी आ गए, तो मैं 2-3 इंटरव्यू दे के रिजेक्ट हो सकता हूँ। और जब मैं रिजेक्ट हूँगा तो मेरे अंदर आएगा कॉन्फिडेंस। कॉन्फिडेंस कैसा कि इंटरव्यूज में मुझसे कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इंटरव्यूज में क्या-क्या रिपीटेटिव क्वेश्चंस हैं, लाइक कौन-कौन से क्वेश्चंस ऐसे हैं जो हर इंटरव्यू में पूछा जा रहा है। और जब आप इंटरव्यूज देने लगते हो, बहुत सारे इंटरव्यूज देते हो, तो आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आता है, जो फियर होता है इंटरव्यू का वो खत्म हो जाता है। लाइक एक टाइम तो मेरा ऐसा था, अगर मैं आपको अपना पूरा वो स्केड्यूल शेयर करूं, जो कैलेंडर का स्केड्यूल आप स्क्रीन पे देख लो, मैं कितने इंटरव्यूज देता था। मैं डेली दो-दो इंटरव्यूज देता था, एक सुबह एक शाम, कल भी एक सुबह एक शाम, परसों भी एक सुबह एक शाम। मतलब मैं हफ्ते में दस-दस इंटरव्यू दे रहा हूँ। मतलब मेरा ऐसा था, ऑफिस का काम खत्म, इंटरव्यू दे दिया, सुबह ऑफिस के काम से पहले एक इंटरव्यू दे दिया। ऐसा नहीं है कि 10 दिन से प्रिपरेशन कर रहा हूँ, एक इंटरव्यू यार उसको क्लियर करना है, कैसे भी क्लियर करना है, ऐसा होना ही नहीं चाहिए। आपके पास हजारों अपॉर्चुनिटीज होनी चाहिए। डेली का डेली इंटरव्यू दो, मजे में दो, लाइक नहीं पड़ा है ऐसे ही दे दो इंटरव्यू। कुछ क्वेश्चंस तो आपको मिलेंगे, एटलीस्ट क्वेश्चंस मिले उसको प्रैक्टिस कर लिया। और मैं ऐसा आपको बता रहा हूँ, 4 से 5 इंटरव्यू आप लोग देते हो तो कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो हर इंटरव्यू में आपसे पूछा जाता है और ये हर डोमेन के लिए अलग-अलग होता है। वो क्वेश्चंस आपके प्रिपेयर हो जाते हैं और आपको बोलने आ जाता है कि इंटरव्यू में आपको खुद को कैसे रिप्रेजेंट करना है, इंट्रोडक्शन कैसे देना है। 2 इंटरव्यू दोगे आप खुद सोचोगे कि नहीं यार ऐसे इंटरव्यू, अ, इंट्रोडक्शन नहीं देना चाहिए, ऐसे देना चाहिए। तो आप लिखते जाओगे कैसे करना है कैसे नहीं करना है। तो इस तरीके से क्या होगा ना, जितना ज्यादा इंटरव्यू आप लोग दोगे, मैं रिजेक्शन की बात कर रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको यहाँ पे सेलेक्ट होना है, मैं बोल रहा हूँ आप रिजेक्ट हो जाओ। मैं भी रिजेक्ट होता था, बहुत सारे इंटरव्यूज में मैं रिजेक्ट हुआ। मतलब मैं स्क्रीन पे शेयर कर रहा हूँ, आप लोग यहाँ पे देख लो, बहुत सारे इंटरव्यूज दिए मैं और बहुत जगह से मैं रिजेक्ट हुआ, लेकिन वहां से मुझे कॉन्फिडेंस आया। मैं डेली का डेली दो दो तीन तीन इंटरव्यू दे रहा हूँ, मुझे फर्क ही नहीं पड़ रहा है और मैं बहुत अच्छे से खुद को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ और इंटरव्यूज भी अच्छे जा रहे हैं। तो ऐसे क्या होगा, आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट होगा। तो आप जब से भी पढ़ाई करना स्टार्ट करो, अंडर कॉन्फिडेंट नहीं रहो, अप्लाई करना शुरू कर दो, इंटरव्यूज दो, रिजेक्ट हो जाओ, इंटरव्यू दो, रिजेक्ट हो जाओ। एक ऐसा मोमेंट आएगा बहुत अच्छे अच्छे आप ऑफर्स फोड़ दोगे। तो यार ये मेरा पूरा जर्नी था, लाइक मैंने पूरा बता दिया JPMorgan का कैसा था, ऑस्ट्रेलिया का भी समवट ऐसा ही था, मेरे पास ऑफर था बट मैंने उसे ज्वाइन नहीं किया क्योंकि उसमें कुछ ऐसे टर्म एंड कंडीशंस थे जो you know मुझे अच्छे नहीं लगे पर्सनली। और JPMorgan मुझे ऐसा लगा कि उससे बेहतर है मेरे लिए, मेरे करियर के लिए, मेरे फ्यूचर के लिए, मेरे फैमिली के लिए, तो मैंने इसको ज्वाइन कर लिया। और अगर इसके बाद भी आपका कोई डाउट है, पर्सनल कुछ पूछना चाहते हो, तो लिंक्डइन का मैंने जो लिंक है, प्रोफाइल लिंक, उसका डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है लिंक, उसको फॉलो करना। लिंक्डइन पे जाओगे वहां पे मुझसे आप लोग क्वेश्चन पूछ सकते हो। इंस्टाग्राम का भी लिंक है, वहां पे भी पूछ सकते हो। ट्विटर है, वहां पे पूछ सकते हो। जैसे चाहो वैसे पूछ सकते हो। कमेंट सेक्शन में भी कमेंट करके पूछ सकते हो, होपफुली मैं रिप्लाई कर दूंगा आप लोग को, या फिर मेल भी कर सकते हो, कैसे भी कर सकते हो। तो यार ये मेरी जर्नी थी, शायद आपको इससे थोड़ी सी मोटिवेशन मिली हो।
या फिर इंस्पायर हुए हो या फिर आपको अच्छा लगा हो वीडियो देख के, लाइक कर देना। बहुत लाइक मेहनत लगती है वीडियो बनाने में और यहाँ पे यूके में आने के बाद यार सारा काम खुद से करना पड़ता है, लाइक कपड़े धोना, खाना बनाना, सफाई करना, ऑफिस जाना, बहुत सारे काम है। तो वीडियो को लाइक कर देना यार। और मैं मिनी ब्लॉग्स बना रहा हूँ तो उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसको भी एक बार चेक करना। छोटे छोटे मिनी ब्लॉग्स लाइक मैं दिन में क्या करता हूँ, ऑफिस कैसे जाता हूँ, खाना कैसे बनाता हूँ, तो वो भी आप लोग को पसंद आएगा। और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो गाइस आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye, have a good day, stay home, stay safe and keep learning. Thank you.